आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही बारीकी से बताने वाला हूं वो क्या है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको दिख क्या रहा है, गतिज ऊर्जा जिसे हम कहते हैं काइनेटिक एनर्जी, और एक हमारा होता है स्थितिज ऊर्जा जिसे हम कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। तो आज हम ऐसा बताऊंगा ना कि आप ज़िंदगी भर भूलेंगे नहीं और शॉर्ट ट्रिक के साथ बताऊंगा।
कोई ज़रूरी नहीं कि मेरी दी हुई जानकारी आप ज़िंदगी भर याद रख सकते हैं, क्योंकि समझना और न समझना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। तो गाइस यहाँ पर आप सीरियसली नत लीजिएगा, ओके।
भले ही आपको परिभाषा समझ ना आएगी, लेकिन यहाँ पर जो ट्रिक बताऊंगा पहचानने के लिए आप इजीली यहाँ पर समझ पाएंगे। अगर हम यहाँ पर देखें तो गतिज ऊर्जा और यहाँ पर देखें तो स्थितिज ऊर्जा, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं काइनेटिक एनर्जी और इसे कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। अगर हम इन दोनों को आपस में जोड़ देते हैं तो आपका क्या प्राप्त हो जाता है, तो यांत्रिक एनर्जी यहाँ पर प्राप्त होता है। यानी अगर इंग्लिश में बात करें तो मैकेनिकल एनर्जी यहाँ पर प्राप्त हो जाता है, यानी यांत्रिक ऊर्जा यहाँ पर बन जाता है। तो अगर आपसे पूछ दिया जाए कि हम यांत्रिक ऊर्जा किसे कहते हैं, तो बस यहाँ पर आपको ख्याल क्या रखनी है कि जैसे ही हम गतिज ऊर्जा एवं स्थितिज ऊर्जा को आपस में ऐड करते हैं तो हमारा जो अगला जो बनता है वो क्या है, वो हमारा बनता है यांत्रिक ऊर्जा, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं मैकेनिकल एनर्जी। तो ये छोटी सी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। तो अब हम आपको बताते हैं गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा की आखिर है क्या। तो गाइस स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल science mahal पर। तो आइए दोस्तों, अब हम बहुत ही बारीकी से समझते हैं कि ये गतिज ऊर्जा आखिर है क्या, और बहुत ही आसानी से पहचानने का हम यहाँ पर ट्रिक समझेंगे। तो गाइस यहाँ पर गतिज ऊर्जा का यहाँ पर देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, काइनेटिक एनर्जी, और साथ ही यहाँ पर देखेंगे परिभाषा में तो बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो किसी वस्तु को उसके गति के कारण, गति तो आपको पता है ना, चलना घूरना फिरना, यानी कोई भी वस्तु एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो वो आपको क्या कह रहा है, ये गति कर रहा है, ठीक है। यानी चलना आपको क्या कहलाता है, गति कहलाता है, या रफ्तार से चले या आप स्लो मोशन से चले। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यार आसानी से आपको दिख क्या रहा है कि किसी वस्तु को उसके गति के कारण कार्य करने की क्षमता होती है, तो उसे ही हम कहते हैं गतिज ऊर्जा। तो ये बहुत ही आसानी से आप समझ गए होंगे। जैसे अगर आप एग्जाम्पल समझेंगे तो आपको यहाँ पर दिख क्या रहा है, आप यहाँ पर समझिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है बंदूक से गोली की गति, यह आपको गतिज ऊर्जा का उदाहरण है। और इसके बाद धनुष से तीर की गति, यह आपको क्या है, गतिज ऊर्जा का ही उदाहरण है। और किल पर हथौड़े मारना, ये क्या है, गतिज ऊर्जा का ही उदाहरण है। और इसके बाद हमारा आ जाता है वर्षा का गिरना, ये हमारा स्थैतिक यहाँ पर ऊर्जा का उदाहरण है, स्थितिज या स्थैतिज यहाँ पर हम बोल सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको गतिज ऊर्जा को पहचानने के लिए हम शॉर्ट ट्रिक देते हैं कि आप कैसे पहचानेंगे। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि चलती हुई कार वो इस, उस, उसमें कौन सी ऊर्जा लग रही है, तो आप क्या बता पाएंगे? तो जी हाँ, आप आसानी से बता देंगे कि चलती हुई कार में आपको गतिज ऊर्जा है, क्योंकि वह चल रहा है। अगर वो चल रहा है तो वो आपको क्या कहलाएगा, गतिज ऊर्जा यहाँ पर कहलाएगा। आप जैसे एक हेलीकॉप्टर उड़ रहा है, तो हेलीकॉप्टर उड़ रहा है तो वो आपको क्या है, वो आपको स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है, क्योंकि ऊपर है। आपको मैं अभी आगे बता रहा हूँ, तो आप यहाँ पर ख्याल रखें। तो यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा में होता क्या है, स्थितिज ऊर्जा में ये होता है कि कोई भी चीज़ ऊंचाई पर होगा तो वो आपको क्या कहलाएगा, स्थितिज ऊर्जा। अगर कोई भी चीज़ यहाँ पर गति में होगा, रफ्तार में होगा, तो वो आपको कहलाएगा गतिज ऊर्जा। ठीक है, तो यहाँ पर आप समझेंगे तो अभी आगे हम बताएंगे, आप यहाँ पर घबराइए मत। तो यहाँ पर आप आसानी से समझेंगे तो आपको दिख क्या रहा है आप समझिए। तो यहाँ पर सूत्र जो होता है हमारा गतिज ऊर्जा का, वह होता है वन बटा टू मल्टीपल एम, ये एम यानी द्रव्यमान और भी यानी वेग, ये हमारा होता है भी का स्क्वायर यानी वेग का स्क्वायर। ठीक है, और इसके बाद हमारा जो मात्रक होता है ना गतिज ऊर्जा का, वह होता है आपको जूल, जिसे हम जे से प्रदर्शित यहाँ पर करते हैं। तो गतिज ऊर्जा का उदाहरण आपको ऐसे समझना है कि कोई भी चीज़ यहाँ रफ्तार में होगा, कोई भी चीज़ रफ्तार के साथ यहाँ पर कार्य होगा, तो आप इजीली यहाँ पर समझ पाएंगे। ठीक है, तो अब हम समझते हैं कि ये स्थितिज ऊर्जा यानी पोटेंशियल एनर्जी ये आखिर है क्या। तो पोटेंशियल एनर्जी को आप ऐसे समझिए कि कोई भी चीज़ अगर ऊंचाई पर होगा तो वो आपको क्या कहलाएगा, आपको स्थितिज ऊर्जा यानी पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर आपको कहलाएगा। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो स्थितिज ऊर्जा जिसे हम कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी, और यहाँ पर परिभाषा में दिख क्या रहा है आप यहाँ पर बताइए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से आपको दिख क्या रहा है। यहाँ पर देखिए, या तो लिखा हुआ है कि किसी वस्तु के स्थिति, स्थिति कहने का मतलब उसका स्थान, ऐसे समझिए, स्थिति अथवा आकृति में परिवर्तन के कारण जो कार्य करने की क्षमता, जो कार्य करने की जो शक्ति होती है, उसे ही हम कहते हैं स्थितिज ऊर्जा, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। तो ये छोटी सी बात आप बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे। जैसे स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण हमने आपको बताया कि वर्षा का गिरना, वर्षा का गिरना क्या है, ये आपको स्थितिज ऊर्जा का यहाँ पर उदाहरण है। क्यों? क्योंकि वो ऊंचाई पर से यहाँ पर गति हो रहा है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर ये ख्याल रखने कि कोई भी चीज़ ऊंचाई पर से आपको होगा, ऊंचा पर अगर कोई भी चीज़ है ना, तो आप समझिए कि वो आपको क्या है, स्थितिज ऊर्जा का यहाँ पर उदाहरण है। ठीक है, तो आप यहाँ पर समझ पाएंगे बहुत ही आसानी से। ठीक है, तो यहाँ पर सूत्र जो हमारा होता है स्थितिज ऊर्जा को, जिसे हम ईपी के द्वारा प्रदर्शित करते हैं, ईपी के द्वारा भी हम इसको लिख सकते हैं। और इसका जो सूत्र होता है एम जी एच यहाँ पर होता है। एम का मतलब क्या, तो एम का मतलब देख सकते हैं मास यानी द्रव्यमान, और जी का मतलब क्या है, तो आप देख सकते हैं ग्रेविटेशनल एसिलिरेशन यानी कह सकते हैं गुरुत्वीय त्वरण, और इसके बाद हमारा एच आ जाता है। तो एच का मतलब हमारा क्या होता है, तो एच का मतलब हमारा होता है हाइट। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यानी ऊंचाई।
तो यही होता है हमारा क्या, गुरुत्वीय, यहाँ सॉरी गुरुत्वीय नहीं, स्थितिज ऊर्जा यहाँ पर ये होता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने उदाहरण क्या लिख रखा है कि तनी हुई धनुष की दूरी से ऊर्जा, यह आपको क्या है, स्थितिज ऊर्जा का यहाँ पर उदाहरण है। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि घड़ी की चाबी द्वारा घड़ी को गति देने वाला ऊर्जा, ये भी आपको क्या है, स्थितिज ऊर्जा का यहाँ पर उदाहरण है। तो आपको बस यहाँ पर ये ख्याल रखनी है कि कोई भी चीज़ ऊंचा पर होगा तो उसको हम कहेंगे स्थितिज ऊर्जा, और कोई भी चीज़ अगर वहाँ पर गति कर रहा होगा तो हम समझेंगे कि वह क्या है, आपको गतिज ऊर्जा का यहाँ पर उदाहरण है। अगर दोनों के दोनों, जी हाँ गाइस, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर दोनों के दोनों होंगे, जैसे आप ऐसे समझिए कि हमारा जो हेलीकॉप्टर होता है वो क्या होता है, ऊंचाई पर भी होता है और गति में भी होता है। तो हमारा हेलीकॉप्टर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, यांत्रिक ऊर्जा का यहाँ पर उदाहरण हो जाएगा, यानी मैकेनिकल एनर्जी का यहाँ पर वो उदाहरण है, क्योंकि वह ऊंचाई पर भी है और साथ ही क्या है आपको वो चल भी रहा है। तो हमारा ये हो जाएगा यांत्रिक ऊर्जा का उदाहरण। और जैसे भी आप पतंग भी देख सकते हैं, हमारा पतंग भी क्या होता है कि एक जगह से दूसरे जगह आसमान में उड़ते रहता है, और क्या होता है कि वो गति ऊंचा पर भी है और गति भी करते रहता है, यानी एक जगह से दूसरे जगह जाते रहता है। तो वो भी आपको क्या है, यांत्रिक ऊर्जा का यहाँ पर उदाहरण है, क्योंकि दोनों के दोनों साथ ही हो रहे हैं। तो यहाँ पर आपको ये ख्याल रखने कि दोनों को आपस में जोड़ेंगे तो क्या होगा, यांत्रिक ऊर्जा यहाँ पर प्राप्त होगा। तो अगर आपसे गतिज ऊर्जा का उदाहरण देखा जाए तो आप कुछ भी देखिएगा, कोई भी चीज़ अगर गतिज ऊर्जा का रफ्तार में होगा तो आप यहाँ पर गतिज ऊर्जा का उसको नाम दीजिएगा, ठीक है। अब जरूरी नहीं गतिज घर्षण भी यहाँ पर हो जाए, क्योंकि गति से रफ्तार बहुत ही आसानी से आप यहाँ पर समझ पाएंगे। तो गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। अगर मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा कुछ भी सीखते हैं तो एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो बने रहिए और जुड़े रहिए, और कोई दिक्कत हो तो नीचे ज़रूर लिखिए। बस आपको छोटी सी बात यहाँ पर ख्याल रखनी है कि गतिज ऊर्जा यानी रफ्तार से और स्थितिज ऊर्जा जो ऊंचाई पर होगा। ओके, तो चलिए आज के वीडियो यहीं पर समाप्त हुआ।